हलो फ्रेंड्स वोगत करता आपका और एक नए वीडियो में तो आपको सबको पता है 16 ने सिनेर नाशनल हो चुकी है उसमें रेलवेज ने फाइनल मारी महारास्टा फाइनल में थी महारास्टा की प्लेर सब यंग प्लेर थे 12 के 12 प्लेर ने डेबू किया था कोई भी ओल्ड प्लेर नहीं था सब नूँ प्लेर थे लेकिन तब भी उन्होंने बहुत ही अच्छा पफॉर्म किया गुरूब स्टेज में उनने तामिल नाडू, त्रिपुरा गुजरत के साथ one side match win किया है, प्री कौर्टर फैनल में केरला के साथ one side match win किया है, कौर्टर फैनल में चंदिगर जैसी दिगज टीम को जिसमें विजय मलिक, रिंकु शर्मा जैसे प्लेयर है, उस टीम के साथ भी one side match विन किया है और semi final में तो सब को पता है हरियाना जैसी टीम, दिगज टीम जैसे प्रदीप नारवाल, संधीप नारवाल, मोहिद गोएट, राजेश नारवाल बहुत प्रो कवड़ी के टॉप के प्लेयर थे उस टीम के साथ one side match विन किया है फाइनल मैच में रेलवे को कड़ी टकर दी लेकिन रेलवे के समने महाराष्ट्रे की टीम का थोड़ा experience कम पड़ गया उसके वैसे रेलवेज ने फाइनल मार दी लेकिन महाराष्ट्रे के प्लेयर है उनका domination क्लेयर ली दीख रहा है प्रोकवड़ी इस बार के auction में क्योंकि अल्मोस सब टीम में महाराष्ट्रे के प्लेयर है और उनको अच्छे प्राइस पर बाई किया है सब फ्राइंचाईसीन है और असला मिनामदार आकाश इंदे जैसे प्लेयर को रेटेन किया है तो आपको बताता हूँ कौनसे कौनसे टीम में कौनसे कौनसे महाराष्ट्रे के प्लेयर है पूरी लिस्ट आपको बताता हूँ कि इसको कितने में खरीदा वो भी आपको सब बताता हूँ विडियो में अंतक बनी हर आघी है, विडियो को थोड़ाइप मत कीजिए चैनल पर नहीं जोटन की सब्सक्राइब कीजिए अपके फ्रेंड को शेयर कीजिए तो चलो चलते देखते कौनसा-कौनसा महारष्टक अपलियर कौनसे-कौनसे फ्रेंचेज से इस पर खेलने वाला है तो पुनेरी पल्टन की बात करेंगे तो पुनेरी पल्टन ने असला मिनामदर को पहले ही रिटेन कर दिया था आकाश शिंदे इनका भी जोबर्दस पाफॉर्म था इनको भी रिटेन किया था पंकज मुईदेज बार रेलवे से खिले थे उनको भी रिटेन किया है बाला सहिब जादों को 10 लैक में पुनेरी पल्टन ने खरीद लिया अलंकार पाटिल को भी 10 लैक में पुनेरी बल्टानी खरीद लिये हर्स लाड जो मुंबई शहर से उनको 6 लैक में पुनेरी बल्टानी खरीद लिये संकेत सावन को भी पुनेरी बल्टानी रेटेन कर लिये शुबम शेलके को भी पुनेरी बल्टा ने रिटेन कर लिया है आधिते शिंदे को न्यू यंग प्लियर में लिया हुआ है बैंगलूर बूल्स की बात करेंगे तो मयूर कदम को बैंगलूरी बूल्स ने पहले ही रिटेन कर लिया था जी भी मोरे को भी बैंगलूर बूल ने पहले ही रिटेन कर लिया था रावल खाटिक इनका बहुत ही अच्छा पफ़म्स था सिंधियर नाशनल में उनको 10 लेक में खरीदा है सुधाकर कदम को भी 10 लाक में बैंगलूर बूल ने खरीदा है बैंगलूर की बात करेंगे हम तो आकाश पिकल मंडे को उन्होंने रिटेन कर लिया बहुत ही अच्छा पफ़म किया था सिंधियर नाशनल में जिंक के कापरे जो लास्ट एर यू मुंबा में थे उनको बैंगलूर ने 26 लैक में खरीदा है वयभाव गर्जे को एन्वाइपी के स्कीम में लिया हुआ है स्योग गाइकर को भी एन्वाइपी के स्कीम में लिया हुआ है गिरी शेरनाक जो लास्ट एर गुजरात जाइन में थे उनको 20 लैक में खरीदा है रिकन जादो लास्ट एर यूपी योद्धा में दें उनको भी 26 लाक में खरीदा है शुबम चिन्दे जो लास्ट एर पटना पारेट्स में दें उनको 20 लाक 30 दाउजन में खरीदा है बात करें यू मुंबा की दो किरन मगर का बहुती अच्छा पवंस्ता 69 सीनियर नाशनल में उनको 31 लाक में खरीदा है प्रने राने को एनुआपी के स्कीम में लिया तामिल थलावज की बात करेंगे तो तामिल थलावज ने अजिंग के पावर को रेटेन किया तेलगू टाइटन की बात करेंगे तो तेलगू टाइटन ने सिद्धर देशाए को 20 लाक में खरीदा है गुजराज जाइंट की बात करेंगे तो गुजराज जाइंट्स में चंकर गदई जो महाराश्ट्रिम के कैप्टन थे उनको 30 लाक 30 थाउसन में खरीदा है पटना पारेट्स की बात करेंगे तो पटना पारेट्स ने आनंत उमर को 10 लैक में खरीदा है। दबंग दिल्ली की बात करेंगे तो दबंग दिल्ली में तेजस पाड़िल को एनवबी स्कीम में 6 लैक में खरीदा है। जेपूर पिंक पैंदर की बात करेंगे तो जेपूर पिंक पैंदर ने राउल धनावडे को 10 लैक में खरीद है